बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone. I hope you all are fine and doing great. Welcome back to my channel. Dear students, जैसे कि आपको पता है कि हम अपने फर्स्ट लेक्चर में Biology का इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने साइंस एंड Biology की डेफिनेशन पढ़ी। तो आज के लेक्चर में हम characteristics of living organisms पढ़ेंगे। तो देखते हैं एस्पेक्ट्स ऑफ Biology। एस्पेक्ट का मतलब होता है पहलू, ओके। और Biology की डेफिनेशन हम अपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं। It is the study of life, कि biology is the study of life but there are certain aspects of life. कि Biology लाइफ को स्टडी तो करती है बट इसके कुछ एस्पेक्ट्स हैं, कुछ पहलू हैं, कुछ हदूद हैं इसकी। उन हदों में रहते हुए ये Biology लाइफ को स्टडी करती है। लाइक Biology ज़िंदगी के बारे में हर क्वेश्चन का आंसर नहीं कर सकती। लाइक कोई ऐसा क्वेश्चन हो, why there should be life, ज़िंदगी का वजूद क्यों है, और आपको देखने के लिए आंखें ही क्यों दी गई, आपको सुनने के लिए कान ही क्यों दिए गए, इन क्वेश्चंस के आंसर बायोलॉजिस्ट नहीं कर सकते। तो जब इन क्वेश्चंस के आंसर बायोलॉजिस्ट नहीं करेंगे तो कौन है जो इन क्वेश्चंस का आंसर कर सकते हैं? वो फिलोसफर्स हो सकते हैं एंड थियोलॉजियंस हो सकते हैं। फिलोसफर्स कौन होते हैं? वो लोग जो किसी भी क्वेश्चन का आंसर अपनी सोच समझ के मुताबिक करते हैं, ओके, वो कहलाते हैं फिलोसोफर्स। एंड थियोलॉजियंस कौन होते हैं? वो लोग जो मज़हब की किताब को सामने रखते हुए किसी भी क्वेश्चन का आंसर करते हैं। इसको हम स्टडी ऑफ रिलीजन भी कह सकते हैं। अब हम देखते हैं कि Biology लाइफ को किस तरह से डील करती है। Biology mainly deals how life works, कि ज़िंदगी काम कैसे करती है। लाइक like, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसमें डाइजेशन का प्रोसेस कैसे हो रहा है, लाइक आइज़ जो है उसकी आइज़ की स्ट्रक्चर कैसी है और वो किस तरह से वर्क करती हैं, ठीक है। इन सारे फंक्शंस को, इन सारी चीज़ों को Biology में स्टडी किया जाएगा। सपोज़ कि कोई भी किसी आम इंसान से ये क्वेश्चन किया जाए व्हाट इज़ लाइफ, तो उसके लिए इस क्वेश्चन का आंसर करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। वो आगे से यही कहेगा कि ज़िंदगी ज़िंदगी है, इससे ज़्यादा वो इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर सकता कोई भी आम इंसान, ठीक है। It is difficult to define life, कि मुश्किल हो जाएगा उसको ज़िंदगी को एक्सप्लेन करना, ज़िंदगी को डिफाइन करना। बट अकॉर्डिंग टू बायोलॉजिस्ट, अगर यही वाला क्वेश्चन किसी बायोलॉजिस्ट से किया जाए तो वो इसका आंसर Biology के अकॉर्डिंग कैसे देगा, ठीक है। वो इस तरह से इसका आंसर देगा, life is a set of characteristics that distinguish living organisms, living things from non living things. कि लाइफ एक ऐसा करेक्टरिस्टिक्स का सेट है जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स को नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म से डिस्टिंग्विश कर देते हैं, ओके, उनसे अलहदा कर देते हैं, मुमताज़ कर देते हैं। और जो डेड ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी नॉन लिविंग में आ जाएगा, ठीक है। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है अगर वो डेड हो जाए तो वो नॉन लिविंग में आ जाएगा, क्योंकि उसमें वो जो करेक्टरिस्टिक्स हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स वाली वो ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। अब हम देखते हैं characteristics of living organisms, कि वो कौन सी करेक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी बेस पर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म को लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसीडर करते हैं, ओके।
तो फर्स्ट वन है हाईली ऑर्गेनाइज्ड, कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन उसको बड़ी तरतीब से बनाया गया है, ठीक है। लाइक वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, हो या मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म हो, अल्लाह ताला ने हर जानदार को, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को एक बहुत ही तरतीब के साथ बनाया है, वो हाईली ऑर्गेनाइज्ड है। सेकंड है हमारे पास कॉम्प्लेक्स एंटिटीज़। कॉम्प्लेक्स का मतलब होता है पेचीदा, कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो वो सिंपल नहीं हो सकता, बेशक वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ही क्यों ना हो, क्योंकि आपको पता है कि वो ऑर्गेनिजम्स जो वन सेल पर मुश्तमिल होते हैं वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं, लेकिन उनकी बॉडी भी सिंपल नहीं होती, ठीक है। वो उनकी बॉडी में भी कुछ कॉम्प्लेक्शंस होती हैं, लाइक उसका जेनेटिक मटेरियल जो होता है, उसका डीएनए है। एंटिटीज़ का मतलब होता है चीज़ें। देन थर्ड वन करेक्टरिस्टिक है हमारे पास composed of one or more cells, कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं या तो वो वन सेल से बने होते हैं या फिर वो एक से ज़्यादा सेल से बने होते हैं। ये चीज़ आपने लाजमी लिखनी है, वन और मोर सेल्स। और आपको पता है कि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो वन सेल पर मुश्तमिल हों वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं, और वो लिविंग ऑर्गेनिज्म जो एक से ज़्यादा सेल्स पर मुश्तमिल हों वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स कहलाते हैं। ओके, और नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक है हमारे पास contain genetic program of their characteristics, कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें जेनेटिक प्रोग्राम होता है जिस पर उसके करेक्टरिस्टिक्स बेस करती हैं। ओके, कि एक ऑर्गेनिज्म है उसमें जितने भी करेक्टरिस्टिक हैं उनको डिसाइड कौन कर रहा है, जीन डिसाइड कर रहा है। लाइक like, हमारी जो आँखों का कलर है वो किस वजह से है कि हमारी बॉडी में उसका जीन मौजूद है जो हमारी आंखों का कलर डिसाइड करेगा, ठीक है। कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो जेनेटिक प्रोग्राम पर मुश्तमिल होता है। और नेक्स्ट है हमारे पास carry out and control chemical reactions. Okay, कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो केमिकल रिएक्शंस को चलाते भी हैं और कंट्रोल भी करते हैं। ओके, तो जब कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म किसी भी केमिकल रिएक्शन को चला रहे हैं तो ये नहीं है कि बस वो आ, उसको कंट्रोल नहीं करेंगे, वो चलाएंगे भी और कंट्रोल भी करें करेंगे। और अगर वो उसको कंट्रोल नहीं कर सकते तो वो डिजीज़ में आ जाएगा, एबनॉर्मेलिटी में आ जाएगा। ओके, तो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या करता है, वो केमिकल रिएक्शंस को चलाता भी है और उसको कंट्रोल भी करता है, और इस प्रोसेस को मेटाबॉलिज्म कहा जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारे पास acquire and use chemical energy, कि लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, एनर्जी को एक्वायर करते हैं, हासिल करते हैं और एनर्जी को यूज़ करते हैं। और एनर्जी को एक्वायर किस फॉर्म में करते हैं, फूड की फॉर्म में करते हैं। कि वो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो फूड से एनर्जी लेते हैं और फिर उस एनर्जी को अपनी बॉडी में इस्तेमाल करते हैं। और फूड क्या है, कोई भी चीज़ है जिसमें कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद हो तो वो फूड कहलाता है, ठीक है। मतलब फूड में कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड मौजूद होना ज़रूरी है। लाइक हमारे पास वाटर है ये, और वाटर का फॉर्मूला आपको पता है एच टू ओ, तो इसमें कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है तो इसको हम फूड नहीं कह सकते, ठीक है। वाटर को हम फूड नहीं कह सकते।
तो इस प्रोसेस को कहा जाता है रेस्पिरेशन, कि एनर्जी हासिल करना और एनर्जी को अपनी बॉडी में इस्तेमाल करना, इस प्रोसेस को कहा जाता है रेस्पिरेशन। लाइक हम जो सांस ले रहे हैं अपने माहौल से ऑक्सीजन अपने अंदर लेके जा रहे हैं, तो हम क्या कर रहे हैं, अपनी बॉडी को एनर्जी फ्राहम कर रहे हैं उस ऑक्सीजन से। देन हमारे पास आ जाता है कैन ग्रोथ इन साइज़, कि लिविंग ऑर्गेनिज्म अपने साइज़ को बढ़ाते हैं, ठीक, लाइक ऐसे है ना कि उनका साइज़ बढ़ता है, वो प्लांट्स हों या ह्यूमन बीइंग हो या एनिमल्स हों, उनका साइज़ वक्त के साथ साथ बढ़ता जाता है, ठीक है। तो ये एबिलिटी, ये करेक्टरिस्टिक लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाती है। देन हमारे पास आ जाता है produce offsprings similar to themselves, कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस करते हैं जो उन्हीं की तरह के होते हैं, और इस इस प्रोसेस को कहा जाता है रिप्रोडक्शन। लाइक इंसान है तो इंसान के बच्चे इंसान के जैसे ही होंगे, कोई जानवर है लाइक कैट है तो कैट के जो ऑफस्प्रिंग्स होंगे वो कैट के जैसे ही होंगे। देन हमारे पास आ जाता है respond to change the environment, कि लिविंग ऑर्गेनिज्म इन्वायरमेंट को जो इन्वायरमेंट में जो चेंज आता है उसको रिस्पॉन्ड कर, करते हैं, और इस प्रोसेस को कहा जाता है बिहेवियर। ओके, लाइक जब गर्मी आ जाती है तो हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो हाई होना शुरू हो जाता है, ठीक है, तो हम गर्मी को महसूस करते हैं और इस प्रोसेस को कहा जाता है बिहेवियर। देन हमारे पास आ जाता है मेंटेन इंटरनल इन्वायरमेंट, कि जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो अपने इंटरनल बॉडी का जो उनका अंदरूनी इन्वायरमेंट है उसको भी मेंटेन रखते हैं, और इस प्रोसेस को कहा जाता है होम्योस्टेसिस। ओके, तो ये टेन करेक्टरिस्टिक्स हैं जो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में मौजूद होना ज़रूरी है। अगर ये टेन करेक्टरिस्टिक किसी भी ऑर्गेनिज्म में मौजूद ना हो तो हम उसे लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसीडर नहीं कर सकते, या तो फिर अगर वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है भी तो वो नॉर्मल नहीं है, ठीक है, वो एबनॉर्मल है, इस वजह से क्या होगा कि वो एबनॉर्मेलिटी में आ जाएगा। अब हम देखते हैं डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन का मतलब होता है ऐलान करना, ठीक है। Anything possessing all their characteristics simultaneously decided as living object. इस चीज़ का ऐलान किया जाता है कि कोई भी चीज़ जिसमें ये दस करेक्टरिस्टिक मौजूद हों उसे हम लिविंग ऑर्गेनिज्म कहेंगे, लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसीडर होगा वो। ओके, और इस टॉपिक में से जो इम्पोर्टेंट।